मेरा नाम लापचंध है और मैं नागोर जिला करेने वाला हूँ नागोर जिला के अंदर में गाउं का नाम ताऊसर है और मैरा पिताट जी का नाम चौलाराम जी है मैंने 2011 के अंदर परिसकार कोलेज में एडमिसन लिया था और उस टाइम मुझे कुछ भी पता नहीं था CA क्या होती है तो मैंने उसके बाद यहां आया तो उन्होंने बताया कि बीकॉम के साथ CPT करवाई जाती है तो मैंने यहां आके CPT में एडमिसन करवाया और यहां से कलास ली जो कलास फिरी में दी जाती थी परिषकार कोले ची चीच दरफ से और मैने 2015 CPT क्लास लेकर परिषक्सकर कोले से CPT पास आउट किया था उसके बाद मैंने कलास ली और सात director परिषकार कोले से आटि सिस्कार कोले चरी थी और उसके बाद मैंने IPCC आउट कर लिया था गेडियूशन के साथ साथ उसके बाद में टेंडिंग वगेरा किया और फिर मेंने फाइनल के लिए एकजाम वगेरा दिये और मैंने 2018 अंधर गत फर्स गुरूप किलिर किया उसके बाद में ने अभी दिसंबर 2021 के अंधरगत सेकेंड ग्रूप पास करके C.A. क्वालिफाइ किया जब मैंने CPD जोइन किया था तो इसके बाद जैसी कलास होती ती मोग तेस्ट भी होता था और मोग तेस्ट हर पांच आ दिन में हर वीक को सोमार को होता था और मोक्स्टेस, CPT में जैसे ICI जो एक्जाम कुछती थी वेस से उस बेस पे होता था और पेटरन वह रहता था और मैं परस्टनल्टी डवलपमेंट के लिए एक अलग से क्लास लगती थी और उसके लिए अलग से क्लास में बताया जाता था कि आपको इंग्लिश इंप्रूमेंट कैसे करनी है, का इंटू कैसे देना है वो चीज भी बताई गई थी जब हमने फर्स्ट टाइम जोइन किया वेसे युनिवर्सिटी कैसे करता है वेसे होता था उससे क्या अनलाइज हो जाता था कि बच्चे के परसंटेज क्या रहेगा, रिजल्ट क्या रहेगा और एक मीनय में इंप्रूमेंट करनी के लिए वो थोड़ा बोत एक्स्टा क्लास वगरा लेके पढ़ाया जाता था उ परिषकर में अजादी परग्राम में में भाग लिया तुस में मतलब एक सार इतने बच्चों को में बच्चों को मतलब इतने बच्चों गो इतने वो रागव सर वगेरा सारी टीम है जो परिशकार कोलेज गी वो मैनेज करते थी और मतलब हर 15 वीसी स्टुडेंट को पर एक टीचर रहते ध्यान रखते थे और बहुत अच्छा परोग्राम होता था आजादी परोग्राम मुझे भी अच्छा लगा उसमें अच्छा परोग्राम करवाया गया था पर इसकार में मैंने एडिमिसन लेके रेगुलर इस्टुडेंट कैसे अपने आपको इंप्रूमेंट कर सकता है रेगुलर इस्टुडेंट कैसे पढ़ाई करता है और यहां टीचर का जो सहयोग रहता है वो एक मतलब जो 11-12 के जो क सब्सक्राइब करता है तो एक दम जो डिसिप्लीन की बात की जाए तो वह उती सांदार लगा मुझे डिसिप्लीन है और ड्रेस सब है और जो क्लास का माहूल है और जो टिचर ने जो पड़ाया वो बहुत अच्छा लगा मैं जब 2011 में आया था तो मेरा फर्स्ट मुलाकात पील सर से हुई थी और उसके बाद मद्वसूत明 सर ते तो मधिन सर जैसमेरा च्छा और जब युझे मुझे एक्कोनोर्मिक्स में दिक्कताथ फो मैं मद्वसूत Kollegin सर至 कंसल्ट करता धा और जब वगराम दिक्कथा थी तो पीयं सर के साथ कंसल्ट करता ता उन्होंँ और सा जब आप ट्वेल्ट के बाद आप सी एफाउन्डेशन में एडमिस्टन लो और दूसरा है कि आप विकोम करने के बाद यां से परिसकार से जाने के बाद आप डायरेक्ट एंट्री के तरू भी कर सकते हो। जब आप 12th पास करके यहां एडमिस्टन कर रहे हो तो CA Foundation के लिए रजिस्टेशन करवा के आपको यहां पर CA Foundation की कलास है वो फिरी होती है मैं यहां के टीचरे हck बगएरा कि बॉलना चाओंगा कि यहां कि जो टीचर नियुक होती है यां कोई भी मनलब दिकेता तो वो मतलब अपन कंसल्ट कर सकते हैं, वो अपन को बता के क्योरी सोल करते हैं, और एक जो परिवार जोसा मावल मिलता है, वो मुझे यहां मिलाता, पढ़ाई के लिए, और मैं बच्चों को यही कहना चाहूंगा, कि रेगुलर पढ़ाई करें, और अपनी पढ़ाई के करते हो, तो आप जल्दी सक्सेस पराप कर सकते हो, वो आप पर डिपेंड करता है, या पढ़ाई के परती कितने ही मानदा है, डिस्प्लीन और जो पर्सनल्टी होती है, उसे उसके ऐसे कॉन्फिडेंस का पता चलता है, कि वो बंदा कितना कॉन्फिडेंट है, और आप कहीं पर भी आप जाते हो, तो आपकी अलग से ही महत हुरेता है, कि ये बंदा दे को कितने हैं, कितना सींचर है, कितना अच्छा है, कितनी नोलेज है, तो वो चीजे माइने रखती है, मैं यह कहना चाहूँगा बच्चों को, कि वही वो रेगुलर टेस्ट तो देई, उसक के अलवा जो सेलप स्टड़िये है, उस प TC feeling ज्यादा फॉकस करें, मैंने देखा है कि क्लस अगएर ली परिस्कार से मैंने मिलेखी से मैं दोप कलस नोलेज के मिलेखे ऐड़ी कोया लिए उस के अलवा जो सेलप की जादा फॉकस किया, तो दोनों दोनों का स्योग रहता है में कि आप कोलेज का भी सब्जेक्ट जो आप चूज कर रहे हो उसके साथ यदि जो एक्षा क्लास लगती है दो तीन गंटे यदि आप उसको लेना चाहिए और उससे क्या है आपका जो जिक्के है जो मेथ है जो रिजनिंग है वो चीजे जो एक्षा क्लास लगती है वो आपको लेनी चाहिए रेगुलर जिससे कि आपको कॉंफिडेंस आता रहे कि पड़ाई के साथ साथ अपन कुछ एक्षा कर रहे है और जब आप जब भी कंपिटेशन में उतरो तो उस चीज का फेस नह आप चाहते हो कि मुझे मतलब ache द्वвин के लिए अपलाई करना है और मुझे एमे करके एसिस्टेंट प्रोलर के लिए अपलाई करना है और मुझे तो वस नेट और जियार फी निकालना है और मुझे तो बस अब्जेक्ट में ही पकड़ करनी है तो आप एक पर्टिकुलर स यहां जो मावल मिलता है और जो टीचर गाइड करते हैं उनको ध्यान में उनको भी प्रोपर गाइडलाइन का फोलो करें और खुद पढ़ाई करें और और फेमेली बेग्राउंड का भी ध्यान रखें यहां जो जेपूर में आके बाकी चीजों पर ध्यान नहीं देते हुए पढ़ाई करें और जो परिसकार कोलेज में जो गाइडलाइन उसको फोलो गरें तो मेरा मानना है कि आप जल्दी सक्सेस करते हैं तो उसमें टीचर का भी स्योग रहता है और खुद का भी स्योग रहता है दोनों चीज मिलके ही हो सकती है जरनी के दोरान मेरे परिसकार कोले और PLC को भी दन्यवाद वरना